नमस्कार, आपका मेरे channel Ritu's craft and kitchen में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बिल्कुल स्वादिष्ट से और बिल्कुल आसानी से बनते, बनने वाले पोहे बताऊँगी, जो कि बिल्कुल आसानी से बन जाएँगे और एकदम खिले खिले एकदम अच्छे पोहे बनेंगे, जो कि जैसे मार्केट में बनते हैं, बस वैसे ही। सबसे पहले ये पोहे ले लें, ये पोहे थोड़े मोटे वाले हैं तो जो पोहे हैं मोटे वाले उनसे पोहे ज़्यादा अच्छे बनते हैं तो मोटे वाले पोहे ले लें, जिससे मैंने चार कटोरी पोहे लिए हैं। अब बस क्या करेंगे, इनको अच्छे से धो लेंगे। हल्के हल्के हाथों से धोएँ ताकि इसके ऊपर जो स्टार्च डस्ट या जो भी रहता है, पाउडर रहता है, वो अच्छे से निकल जाए। फिर बस धोने के बाद देख सकते हैं मैंने धो लिया है। धोने के बाद क्या करें, इसमें डाल देंगे थोड़ा पानी। पानी कितना डालना है, बिल्कुल पोहे के लेवल तक का पानी डालना है। पोहे के लेवल से ज़्यादा पानी नहीं डालना है। तो ये देख सकते हैं पोहे के लेवल जितना पानी डाला है मैंने। बस थोड़ी देर बाद, पंद्रह मिनट बाद अगर इसको आप देखेंगे तो ये बिल्कुल अच्छे से सोख लेगा। अब क्या करेंगे, एक प्याज ले लें और साथ ही में ले लेंगे चार हरे मिर्च और ले लेंगे तड़के के लिए कड़ी पत्ता। और क्या करें, हरे मिर्च को बारीक सा कट कर लें और प्याज को जो है उनको लंबा लंबा काट लें। देख देख सकते हैं इस तरह से प्याज को लंबा लंबा काट लें, पतला स्लाइसेस आप जिस हिसाब से स्लाइसेस काट सकते हैं उस हिसाब से, और हरे मिर्च को बारीक कट कर लें। अब एक छोटा सा प्याज लें और उसको बारीक कट कर लें, एकदम बारीक बारीक सा कट कर लेना है ताकि ऊपर से जो पोहे पर गार्निशिंग करेंगे वो बिल्कुल अच्छे से दिखेगी। और साथ ही में अनार के कुछ दाने ले लेंगे और साथ ही में ले लेंगे बारीक कटी हुई हरी धनिया और साथ ही में ये सबसे मेन इंपॉर्टेंट है बारीक सेव जो कि पोहे में डलती है। और साथ ही में आप अगर आप बूंदी ऐड करना चाहते हैं तो आप बूंदी भी यूज़ कर सकते हैं, बूंदी वाली सेव यूज़ कर सकते हैं। अब क्या करेंगे, बस एक कढ़ाई लेंगे और उसमें डाल देंगे तेल। तेल डालना है हमको चार चम्मच, बड़े चम्मच से चार चम्मच तेल डालेंगे। और ये देख सकते हैं पोहे भी कितने बढ़िया तरीके से गल गए हैं और एकदम खिले खिले हैं, देख सकते हैं ना आप, बिल्कुल इसलिए लेवल तक का पानी इसमें यूज़ करें। अब पोहे में ही डाल देंगे आधी चम्मच हल्दी और साथ ही में डाल देंगे दो चम्मच जितना आमचूर पाउडर। अगर आपके पास हो तो ही डालें, नहीं तो ये ऑप्शनल है। वैसे इससे क्या हल्का सा खट्टा मीठा स्वाद आ जाता है। साथ ही में डालेंगे तीन चम्मच, तीन चार चम्मच शक्कर। आप अपने हिसाब से शक्कर यूज़ कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा खट्टा मीठा खाते हैं, मीठा हल्का सा ज़्यादा खाते हैं तो पोहे में मीठा ज़्यादा यूज़ कर सकते हैं, और नहीं खाते हैं तो आप शक्कर नहीं भी यूज़ कर सकते हैं। बट मार्केट के पोहे में शक्कर डलती है। और बस सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें, बिल्कुल हल्के हाथों से इसको मिक्स कर लें। पोहे जो बिल्कुल अच्छे से मिक्स हो गए हैं, देख सकते हैं। और साथ ही में जो हमने तेल कढ़ाई में डाला था वो भी एकदम तेज़ से गर्म हो गया है। तो डालेंगे एक चम्मच राई, आधी चम्मच जीरा और साथ ही में डाल देंगे हरी मिर्च, कड़ी पत्ता और एक चम्मच सौंफ और डाल देंगे इसमें प्याज। और अच्छे से इन सभी चीज़ों को भूनने दें, हल्के से लाल होने तक इनको अच्छे से भून लें। अब क्या करेंगे, इसमें डालेंगे आधी चम्मच नमक, जिससे क्या है प्याज का रंग थोड़ा गहरा आएगा, अच्छा आएगा।
बस सभी चीज़ों को ऐसे मिक्स कर लें, फिर हल्के से लाल हो जाए, फिर डाल देंगे इसमें पोहे। बस सभी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लें और थोड़ी देर के लिए ढक करके पका लें। ज़्यादा देर नहीं पकाना है, जब हल्के से पोहे गर्म हो जाए इतनी देर ढक करके पका लें, मतलब पाँच से दस मिनट। फिर डालेंगे आधी चम्मच वापस से नमक और फिर से इनको अच्छे से मिक्स कर लें और वापस से थोड़ी देर के लिए ढक सकते हैं अगर आप ढकना चाहते हैं तो, नहीं तो ये वैसे पक गए हैं। बस अब क्या करें, इसको सर्व करने के लिए एक प्लेट में निकाल लें। सर्व करते रहें। सबसे पहले डालें बारीक कटे हुए प्याज। बारीक कटे हुए प्याज से बिल बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है तो इसको ज़रूर डालें। साथ ही में डालेंगे बारीक सेव। अगर आप बूंदी डालना चाहते हैं, सेव बूंदी जो भी आप डालना चाहते हैं अपने हिसाब से और डाल सकते हैं। अब डालेंगे इसमें कुछ अनार के दाने और साथ ही में डाल देंगे गार्निशिंग के लिए धनिया। आप देख सकते हैं बिल्कुल बढ़िया से मार्केट जैसे पोहे बन करके रेडी है। अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें।